एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Yare Chemistry Classes में। और अभी हम लोग जानेंगे CBSE के लेटेस्ट अपडेट को लेकर। तो देखिए, जो सवाल था आप लोगों के दिल दिमाग में कि वेटेज क्या होगा किस टर्म का, तो रिजल्ट से जस्ट पहले इस बात को बता दिया गया है कि टर्म फर्स्ट को थर्टी परसेंट वेटेज दिया गया है और टर्म टू को सेवेंटी परसेंट वेटेज दिया गया है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपका रिजल्ट कैसा तैयार हो रहा है, क्योंकि आप एग्ज़ाम दे, आपने एग्ज़ाम दिया है, टर्म फर्स्ट आपने कैसा दिया, टर्म, टर्म फर्स्ट का मार्क्स तो आपके पास होगा ही, और टर्म टू आपने कैसा दिया उसके अकॉर्डिंगली आप देख लेते हैं। ठीक है, इस, इस बाबत कहा क्या CBSE ने कि टर्म फर्स्ट को थर्टी परसेंट क्यों और टर्म टू को सेवेंटी परसेंट क्यों, यहाँ से जो अंडरलाइन है इसको ध्यान से देखिए, है ना। इसमें साफ कहा गया कि टर्म फर्स्ट का जो एग्ज़ाम है होम सेंटर पे हुआ, बहुत सारे स्कूल में होम सेंटर था और साथ ही साथ ओ एम आर सीट पर एग्ज़ाम लिया गया, जिससे कि सेंटर पे ही चेक किया गया। बहुत सारे स्कूल में मतलब शिकायत की गई थी मार्क्स को लेकर कि मार्क्स गलत तरीके से दिए जा रहे हैं, तो हो सकता है कुछ स्टूडेंट को अच्छे अंक मिल गए होंगे जिसकी वजह से रिजल्ट पे असर हो सकता था। इसलिए CBSE ने सोचा कि टर्म टू जो है वो आपको अच्छे तरीके से प्रॉपर तरीके से एग्ज़ाम लिया गया है, इसलिए उसे सेवेंटी परसेंट वेटेज दिया गया ताकि सारे बच्चे का रिजल्ट सही तरीके से बिना, बिना किसी तरह के पार्शियलिटी के बने। ठीक है, तो ये चीज़ आप समझ गए कि Weightage of term क्या हो गया। और साथ ही साथ यहाँ पे ये जो चीज़ है इसको एकदम ध्यान से समझ लीजिए कि अगर रिजल्ट के बाद आप संतुष्ट नहीं होते हैं तो आपको रीवैल्यूएशन कराना है, तो उसके लिए देखिए दिया है साफ, बोर्ड द्वारा पुनर्मूल्यांकन करने का मौका दिया जाएगा, लेकिन यह मौका केवल टर्म टू के लिए ही मिलेगा। यानी आपको अगर रीवैल्यूएशन करवाना है तो टर्म फर्स्ट के लिए नहीं करा सकते हैं, आप किसके लिए कराएंगे, टर्म टू के लिए ही करवा सकते हैं। यानी टर्म टू के कॉपी पर ही क्लेम कर सकते हैं, उसी को रीवैल्यूएट किया जाएगा और आपको फिर से देखा जाएगा कि मार्क्स बढ़ता है या घटता है। तो ये बातें थी, तो ये बातें बहुत ज़रूरी हैं आपके लिए जाननी, और आप I hope कि आप समझ गए। अगर कोई क्वेरी, कोई दिमाग में कोई प्रश्न आता है इस वीडियो को देखने के बाद तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में डालिए ताकि उसको दूर किया जाए, और जल्दी से शेयर कर लीजिए अपने ग्रुप में ताकि सभी अवेयर हो जाएं इस बात से। और तब फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye, thank you, take care, have a nice day.